हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सिंगल स्टेज gearbox और multistage gearbox के बारे में। हम जानेंगे इस वीडियो में कि हम कैसे नंबर ऑफ स्टेज कैलकुलेट कर सकते हैं गियर बॉक्स का और दोनों में क्या डिफरेंस होता है, सिंगल स्टेज gearbox है तो या multistage है तो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सिंगल स्टेज gearbox की। सिंगल स्टेज gearbox यानी कि इसमें स्पीड रिडक्शन सिर्फ एक स्टेज में होगा, यानी कि एक इनपुट शाफ्ट होगा और एक आउटपुट शाफ्ट होगा। इनके बीच में कोई भी इंटरमीडिएट शाफ्ट और गियर व्हील्स नहीं होंगे। यहाँ पर ये worm and wheel gear box है, तो इसमें एक शाफ्ट जो है उसमें खुद टीथ कटा हुआ है जिसे हम वॉर्म शाफ्ट कहते हैं, और दूसरे शाफ्ट में एक टीथ व्हील लगा हुआ है। तो पहले शाफ्ट में नंबर ऑफ टीथ कम है तो वो घूमता है, है ना, घुमाता है किसको, जिसमें ज़्यादा नंबर ऑफ टीथ है, तो इसका रिवॉल्यूशन ज़्यादा बार होगा तो ऊपर वाले व्हील का रिवॉल्यूशन कम बार होगा क्योंकि उसमें टीथ ज़्यादा है। तो एक स्टेज में ही यहाँ पर स्पीड रिडक्शन हो रहा है, बीच में इंटरमीडिएट और कोई गियर नहीं है। अब बात कर लेते हैं multistage में आ जाते हैं, सेकंड स्टेज gearbox के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर दो स्टेज में स्पीड रिडक्शन होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो सामने में हमको दिख रहा है ये इनपुट शाफ्ट है, और यहाँ पर से देखिए ये छोटा है, इसमें जो गियर लगा हुआ है उसमें उसका डाया कम है, टिथ जो है हेलिकल टिथ है वो कांटेक्ट में है दूसरे गियर ट्रेन से, है ना। एक स्टेज रिडक्शन यहाँ पर हो रहा है, फिर इसी गियर ट्रेन में एक अलग से गियर लगा हुआ है, वो फिर से कांटेक्ट में है एक अदर व्हील के साथ जो कि जिसमें ज़्यादा टिथ है। तो यहाँ पर दो स्टेज में स्पीड रिडक्शन हो रहा है, इसीलिए इसको two stage gearbox कहा जाएगा। तो ये था two stage gearbox. जैसे जैसे गियर बॉक्स का स्टेज बढ़ते जाता है वैसे वैसे उसका स्पीड जो है कम होते जाता है आउटपुट शाफ्ट का, और गियर रेशियो जो है वो बढ़ते जाता है, क्योंकि स्पीड रिडक्शन ज़्यादा हो रहा है तो गियर रेशियो बढ़ते जाएगा। अब चलिए आगे बात करते हैं। ये जो गियर बॉक्स आपको दिख रहा है जिसका कट सेक्शन मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये तीन स्टेज gearbox है, three stage gearbox इसको बोलेंगे। देखिए कैसे होगा अब जानते हैं। ये देखिए पहला वाला शाफ्ट में जो टीथ लगा हुआ है वो दूसरे को ट्रांसफर कर रहा है, स्पीड कम कर रहा है पहले से दूसरे में, तो ये हो गया आपका एक स्टेज। अब दूसरे से तीसरे में हो रहा है, इधर आप देख सकते हैं दूसरे से तीसरे में हो रहा है, तो दो स्टेज रिडक्शन हो गया यहाँ से, और फिर तीसरे से चौथे में हो रहा है तो ये थर्ड स्टेज, यानी कि तीन स्टेज तीन बार यहाँ पर स्पीड रिडक्शन हो रहा है, तो ये तीन स्टेज gearbox हो गया। यहाँ पर देख सकते हैं ये four stage reduction gear box है, यहाँ पे चार स्टेज में होता है। यहाँ पे कट क्रॉस सेक्शन नहीं दिखा रहा हूँ मैं। ऐसे गियर बॉक्स के आपके मन में डाउट भी हो सकता है कि अगर क्रॉस सेक्शन हम नहीं देखे हैं गियर बॉक्स का अंदर में हम नहीं देखे हैं कि कितने शाफ्ट हैं गियर हैं, तो हम कैसे पता लगा लें कि वो कितना स्टेज गियर बॉक्स है, उसमें कितने स्टेज में रिडक्शन हो रहा है। तो देख सकते हैं आप किसी भी गियर बॉक्स में सामने में इस तरह का कवर्स लगा रहता है। तो ये जो कवर लगा रहता है वो शाफ्ट का होता है, जिस शाफ्ट में बेयरिंग फिट होता है और उसी शाफ्ट में गियर टीथ फिट होता है। गियर का व्हील लगा होगा या फिर शाफ्ट में खुद टीथ कटा होगा। तो अब देखिए ये इनपुट शाफ्ट आपको दिख रहा है नीचे से छोटा सा इन, तो पहला स्टेज यहाँ से हो रहा है इसमें स्पीड रिडक्शन। नीचे वाला शाफ्ट जो है उसमें खुद व्हील कटा हुआ है या फिर उसमें गियर लगा हुआ है, तो ऊपर वाले से वो कांटेक्ट में आएगा, तो एक स्टेज यहाँ पे रिडक्शन करेगा और फिर ऊपर वाला जो है दूसरे अपने साइड वाले से टच में आएगा, तो दो स्टेज रिडक्शन यहाँ हो गया। और फिर वो दूसरा वाला जो है वो उसके बाजू वाले से तीसरे वाले से कांटेक्ट में आएगा, तो तीन स्टेज रिडक्शन हो गया। और तीसरा वाला जो है वो फाइनली फोर्थ वाले से कांटेक्ट में मैश में आएगा, तो फोर स्टेज में यहाँ पर रिडक्शन जो है वो हो जाएगा। तो आप गियर बॉक्स के बाहर के कवर को देख करके ही ऐसे पता लगा सकते हैं कि ये कितना स्टेज का गियर बॉक्स है और इसमें कितना स्टेज में रिडक्शन हो रहा है। ऐसे गियर बॉक्स का गियर रेशियो बहुत ज़्यादा होता है और तब यूज़ किया जाता है जब हमको बहुत ही कम आरपीएम और बहुत हाई टॉर्क का रिक्वायरमेंट होता है। खास करके बहुत बड़े इक्विपमेंट्स, बहुत हैवी इक्विपमेंट्स में ऐसे गियर बॉक्स को यूज़ किया जाता है, जैसे इंडस्ट्री में किलन में यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों ये था सिंगल स्टेज और multistage के बारे में हम समझ गए इस वीडियो में। multistage gearbox जो है और भी बहुत डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसे प्लेनेटरी गियर बॉक्स होता है, है ना, तो उसमें अलग ही टाइप का अरेंजमेंट होता है। तो दोस्तों उसके बारे में भी एक वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर ऐसा है तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।